Hello my dear friends, welcome back to another video Friends, college खुलते ही या फिर college में अडमिशन लेते वक्त जिन दो डोकुमेंट्स के लिए students को परेशान किया जाता है या फिर ये कह सकते हैं आप students परेशान हो जाते हैं वो यार anti-ranking affidavit और medical fitness certificate है मैं भी अपने time पर जब मैंने admission लेता तो मैं भी परेशान हो था और भाई परेशान क्यों हो जाते हैं इसके पीछे रीजन है यार कि आपको आठ से पहले यार इनके कभी जरुरूत ही नहीं पड़ी तो इसलिए यार आपने ये कभी बनवाई भी नहीं ठीक है फरक्जामपल यार अधार कार्ट 10th मार्क शीट 12th माइग्रेशन सर्टिफिकेट करेक्टर सर्टिफिकेट ये सारे डोकमेंट्स यार इन में से जादा था और कैसे बनवाई ठीक है तो भाई देको मैं पहले आपको शोट फूम में बतायता हूं ठीक है अगर बात करें हम मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट की तो वह आप अपनी मार्केट में आपके आस प्रोडूस में जो भी समिट करवा देना तो एक प्रोडूम तो ही सोल अच्छा जी अब बात करें यार एंटी रैकिंग एफिडैविट की तो भाई देखो एंटी रैकिंग एफिडैविट बनवाने के आपके पास बेसिकली देखा जाए तो तीन तरीके है ठीक है सबसे पहला तरीका यार आपक दो एंटी रैकिंग एफिडैविट बनने पड़ते हैं एक आपके नाम पर और एक पेरेंट्स के नाम पर ठीक है तो बैसिकली यार एक फिछ लेते हैं वह सो सो देटी रुटी बनेगा ठीक है यार आपका दो सो या तीन सो रपरे के इंदर वहां से बन जाएगा तो भाई कोट से एफिडेविट बनाने के लिए बाई ओल्मोस्ट सेम प्रोसीजर ठीक है आपको सिंपल यार दो एंट्रेगिं एफिडेविट की फाइल लेने पड़ती है एक पिरेंट के नाम से होती है एक स्टुडेंट के नाम होती है ठीक है उसके अंदर भाई आपको 10 या 20 हो जाएक दूर होता है और कुछ दो जा रहें होता है की से जोरी जाते है तो यार बहुट है तो की और आप परोत basic होती है घृटो तो भाई अब बात कर लेते हैं थारडवे की ठीक है जो थारडवे है यार वो मेरा फेवरेट है ठीक है क्यों भाई क्यों भाई वो फ्री में होता है जी हाँ दोस्तों तीसरे तरीके के अंदर आपको ओनलाइन ही घर बैठ कर एक एंटी रेकिंग अंडर्टेकिंग का फोर्म और ना भाई आपको एक भी रुपे की जरूरत तो भाई तीनों तरीके यार मैंने आपको शोट में बता दिये हैं ठीक है जो भी स्टुदेंट यार कोलेज के गेट से एक फोर्म लेकर उसको फिल करके समिट करवाना चाते है और या फिर कोट से बनवाना चाते है ठीक है उन स्टुदेंट्स के लिए ये वीडियो यहीं पर समापत हो जाती है ठीक है आप जा सकते हो लेकिन अगर आप एक ऐसे स्टुदेंटों जो कि तीसरे तरीके से एफिडविट बनवाना चाते हो ठीक है जाना कि ओनलाइन मोड में आप अपना एंटी रेगिंग एफिडव देन डोंट फोर्गेट तो सब्सक्राइब एंड प्रेस दी बेल आइकन तो गेट जी नोटिफिकेशन ओफ ओल मैं लेटेस्ट वीडियो नाव विदाओ अनी फर्दर डिले लेट्स गेट स्टेट इन्ट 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 सबसे पहले आप जो भी वेब-ब्राउजर यूज करते हो आपको सिंपली वो वेब-ब्राउजर ओपन कर लेना है उसके बाद आपको सिंपली आपके वेब-ब्राउजर के इंदर टाइप करना है अमन मूवमेंट ठीक है अमन movement सर्च करना है आपको ठीक है जैसे ही आप ये लिखकर सर्च करते हो सबसे पहले नमबर पर जो link आता है among movement.org वाला ठीक है आपको simply उसके उपर click कर देना है जैसे ही आप first link पर click करोगे आपके सामने एक ऐसा interface आ जागा ठीक है ये बाई कुछ points है अगर कोई पढ़ना चाहिए तो पढ़ सकता है वरनाब तक आपने पढ़ी लिये होंगे इतने लंबे intro के अंदर बाई मैंने इसी का screenshot लेकर डाल रखका दा तो friends simply आपको continue पर click कर देना है उसके बाद आपके सामने एक ऐसा message pop up हो जागा ठीक है आपको simply इसके उपर ok पर click कर देना है ठीक है तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपनी खुछ की personal details fill करनी है ठीक है तो जो सबसे पहला column और उसके अंदर आपको simply आपका surname एंटर करना ठीक है तो जो भी आपका name है याग आप यहाँ पर enter कर दें ठीक है इसके बाद आपको simply आपका gender select करना है country of origin आपका already selected होगा इसके बाद आपको simply state select करना है ठीक है आप जिस भी state से हूँ आपको state select कर लेना है इसके बाद आपको simply आपको mobile number डालना है ठीक है इसके बाद भाई next column में भी आपको simply यही mail ID आपकी दुबारा डालने है confirmation के लिए ठीक है यह सभी details fill करने के बाद friends आपको simply next को उपर click कर देना है जैसे ही आप next पर click करोगे आपके सामने एक ऐसा webpage open हो जागा ठीक है जिसके अंदर आपको parents की details fill करने है आपको title select कर लेना है अगर आप father की details provide करवाने वाले हो तो भाई mister select कर लेना ठीक है अगर mother की details provide करवाने वाले हो तो भाई आप simply missy select कर लेना उसके बाद friends यहाँ पर आपको simply आपका parent का name डालना है ठीक है इसके बाद friends next column में आपको simply आपका parent address डालना है ठीक है में पर आपके का मोबाइल नम्बर कर से गा 250 आएड़ी डाल में चुक् exem कर देना है यह इस्के बाद फ्रेंट को सिंपल की ड्याफ टो बाई जो भी आपके के मेल एडी हो वह आपको फियाँ अंच पर कलिक करना है जैसे-इस की रिख प कर लोगर है यहाल professional और general college ठीक है तो भाई जो भी आपका college है इंजीनियरिंग college है medical college है फार्मेशी college है जो भी आपको college है वो आप यहाँ पर अगर इन में से आपको कोई साथ नहीं है तो भाई आप सिंपली अधर पर क्लिक कर सकते हूं इसके बाद नेक्स्ट को अदर आपको अपने इंटर कर सकते हूं लेकिन most of the cases के अंदर आपको AISC code नहीं पता होगा ठीक है तो भाई आपको यार AISC code पता करने के लिए simply find AISC code पर क्लिक करना है जैसे ही आप इसके उपर क्लिक करते हूं आपके सामने एक ऐसा web page लोड हो जाएगा यहाँ पर भाई सबसे पहले आपको अपना institution type select करना ठीक है अग next column में friend आपका college इस भी district में located है ठीक है अगर आपको district पता है तो भाई आप इसे blank छोड़ सकते हूं इसके बाद friends next column में आपको simply अपने university type select कर लेने ठीक है अगर आपको पता है कि आपकी university Central Open University है Central University है या फिर State Government University है ठीक है तो भाई अगर आपको पता है तो भाई आप particular वो ठीक है उस हिसाब से भाई उसके इंदर जितने भी universities होंगी वो सारी आपके पास यहां पर आ जाएंगे आपकी university का जो भी नेम आजार आपको simply वो name select कर लेना है इसके बाद friends आपको simply यहां पर submit पर क्लिक करना है दोस्तों जैसे ही आप submit पर क्लिक करोगे आपके सामने जित बाई अगर हम चोधरी रनबीर सिंग स्ट इंस्टिटूट ऑफ इंजिनिरिंग और टेकनोलोजी के बात करें तो उसका एए एससे कोड़ा यार सी 58700 ठीक है तो आपको यार यह वहां पर enter कर देना है इसके बाद friends next column में आपके अपर इसके बाद आपकी नेम पर बहुत सार सेलेक्ट कर लें तो बहुत करने के बाद अगर में है को यहां पर इसके बाद प्रेंटर करना थिक है और अगर मैं में कोई तो बहुत अगले कॉलों में आपको जेंटर करना है ठीक है भाई इसके बाद दोस्तों next column में आप से आपके college का phone number पूछ रहा है ठीक है अगर आपको phone number पता है तो आप डाल सकते हो वरना भाई इस column को भी आप blank छोड़ सकते हो चालनी है तो भाई सबसे पहले तो आपको अपना कोर्स कर लें ठीक है अगर अगले कोलों में आपसे आपका registration और पूछ रहा ठीक है तो भाई जो भी आपका enrollment नमबर रहा है वह आप यहां पर एंटर कर दें इसके बाद भाई next column में आप से पुछ रहा how many students are in your class ठीक है तो भाई अगर आपको exact नमबर पता है तो भाई बहुत ही बढ़िया बात आप यहां पर इसके बाद friends आपको simply next पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप next पर क्लिक करोगा आपके सामने एक confidential survey करके एक page open हो जाएगा ठीक है जिसके अंदर आपसे कुछ basic questions पूछे हुए है ठीक है तो भाई सबसे पहला question है यहां पर आपको simply no पर करना है ठीक है इसके बाद friends next column में आपको did you ever rag anybody ठीक है तो भाई यहां पर भी आपको simply obviously no ही select करना है इसके बाद दोस्तों next column आपको what is the phone number of national anti-ragging help line ठीक है तो भाई अगर को student को याद हो तो वह यहां से डाल दे नहीं याद हो तो भाई सर्च करके डाल दे ठीक है अगर नहीं डालना चाहता तो भाई blank में छोड़ सकता कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है fourth column में आप से पुछ रहा है does ragging happen in your college ठीक है तो भाई यहां पर याद आउबिएसलि आप सभी को नन सेलेक्ट करना है वैसे यारा अगर कोई करना चाहिए ठीक है अगर किसी college में mild dragging होती वह यहां पर mild भी सलेक्क कर सकता है किसी का सीवियर होती हो थो भाई सीवियर भी सलेक्ट कर सकता है लेकिन अमारा college विल्स सबमेट ओनुलाइन ऐफुडेविट पे क्लिक कर देना है जैसे ही फ्रेंड सब्सeg पे क्लिक करोग आपके सामने अंडठेकिंग चैन्वेट थीक है और वह आपकी मेल को पर सेंड कर दिया गया है ठीक है अगर किसी की मेल पर ना आया हो वैसे आ जाता है सबसे इसी प बता देना ठीक है और फिर उसके बाद आपकी प्रोब्लेम सोल हो जाएगी आपका एंटी डेगिंग आपकी मेल पर आ जाएगा तो वाइं आप सभी का आपकी मेल पर आ गया होगा ठीक है लेकिन क्या हम जा सकते हैं भाई अभी निजा सकते एक बहुत इंपोर्टेंट बात जो कि आप सभी को बतानी है वो सुनके जाना सबसे पहले इंपोर्टेंट बात तो यह है कि निचे आपको लाल कलर का सब्सक्राइब को बटन दिख रहा होगा उसको दबा जाना तो भाई आपके जीमेल पर एंटीरेगिंग एफिडेविट की तरफ से एक मेल आई होगी ठीक है अब आप सभी यह बोलोगे कि यह मेल तो आगे लेकिन एफिडेविट तो हमें कहीं पर नजन नहीं आ रहा ठीक है लाश्ट यह तक्या था बाई आपका जो एंटीरेगिंग एफिडेविट वो बकायदा आपकी मेल के उपर आता था आपको उसे डाउनलोड करके प्रिंट करके और उसके बाद आपको को लेज के अंदर समिट करवाना पड़ता था ठीक है लेकिन अपकी बार से गाइडलाइन्स हो गई है चेंज ठीक है 2021 का प्रोसीजर उतारो में ठीक है जो आपको आपको शोर नहीं किया जाता आपको करना क्या है यार वह मैं आपको बतायता हूँ दो को या पर सेकेंड पड़ो यार प्लीज फोरवर्ड इस इमेल विया इमेल टू दा कंसर्ण परसन इन यूर कोलेज ठीक है आपको कुछ नहीं करना बाई सिंपली आपके लिए हैपफुल रही होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और चैनल पर नई हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई वीडियो के साथ जब तक के लिए बाई बाई